Hello friends, welcome to all of you in Jeevan Education. एक बार फिर से आप सबका स्वागत है जीवन एजुकेशन इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। और हम डिस्कस कर रहे थे MP CHO, CRPF और ESIC और साथ ही NORCET को टारगेट करते हुए कुछ स्पेशल क्लासेस के बारे में, कुछ स्पेशल और selected most reliable questions MCQ session हम चल रहे थे। MCQ session, MCQ session के बारे में हम पढ़ रहे थे और हमने चार MCQ सेशन कर लिए और उनमें काफ़ी इंपॉर्टेंट questions के बारे में डिस्कस किया है। और आज हम पांचवा सेशन, फिफ्थ सेशन स्टार्ट करते हैं और इस सेशन में वापस से हम डिस्कस करेंगे राजस्थान CHO का जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें जो questions आए हुए थे उन questions के बारे में। और जो questions हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं और जैसा कि आप सबको पता होगा 27 फरवरी को Bihar cho का एग्ज़ाम कंडक्ट हो रहा है, तो उन questions के लिए उन जिसका भी उसमें एग्ज़ाम है, Bihar cho में एग्ज़ाम देने वाले हैं, उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे questions. और साथ ही MP CHO की जो तैयारी में जुटे हुए हैं उन सभी के लिए ये जो MCQ सेशन चल रहे हैं वो काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे। तो उम्मीद है आप सब ध्यान से इसको देखते होंगे और याद रखने की कोशिश करते होंगे, क्योंकि ये क्वेश्चन सिर्फ आपके लिए हैं। मेरा मोटिव यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इन क्वेश्चंस को पढ़े और ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़े हमारे चैनल से और आपके इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बेनिफिट हो सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस सेशन को। और आज का इस सेशन को अपन स्टार्ट करते हैं बहुत ही जल्दी। जब तक पहले लाइक और शेयर कर दीजिए वीडियो को, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कर दीजिए। और नए विजिट कर रहे हो चैनल पर या अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही टेलीग्राम चैनल है उसको भी ज्वाइन कर लीजिए, ताकि वहां से आपको इसके रिगार्डिंग जो पीडीएफ नोट्स हैं वो अवेलेबल करवाए जा सके, साथ ही लेटेस्ट अपडेट की जानकारी मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के अपने इस सेशन को। तो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज के अपने इस सेशन को। फटाफट से लाइक और शेयर कर दीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ जाए, सबको बेनिफिट हो सके। और स्टार्ट करते हैं, जैसा कि हम लास्ट क्लास में डिस्कस किए थे राजस्थान CHO के पेपर से जो questions आए थे, राजस्थान CHO में कुछ इंपॉर्टेंट questions हैं जो कि आए थे, उनके बारे में हमने लास्ट क्लास में डिस्कस किया। इस क्लास में हम रिमेनिंग questions को डिस्कस करेंगे। और आज के सेशन का अपना फर्स्ट क्वेश्चन है, दस्त रोग में मृत्यु का मुख्य कारण कौन सा है? दस्त रोग मीन्स दस्त आप जानते होंगे डायरिया, ठीक है। दस्त को क्या कहते हैं? डायरिया कहते हैं। अब डायरिया के कारण से जो मेन कारण है डेथ का वो पूछा गया है, ठीक है। क्वेश्चन है आपके पास, दस्त रोग से मृत्यु का मुख्य कारण कौन सा है? यानी किसी पर्सन को दस्त लग जाते हैं तो उसमें उसकी मृत्यु का कारण क्या हो सकता है? ऑप्शन आपके सामने है, आंसर आपको देना है, जल्दी जल्दी ये आंसर दीजिएगा, उसके बाद इसका राइट आंसर मिलेगा आपको। ऑप्शन आपके सामने है उल्टी, ऑप्शन बी है पेट में दर्द, ऑप्शन सी है निर्जलीकरण और ऑप्शन डी है सुस्ती। हालांकि पेपर थोड़ा लैंग्वेज हिंदी में है but same as it is questions आए हुए थे राजस्थान CHO के अंदर। तो इसके राइट आंसर आपको देना है फटाफट से, क्या राइट आंसर है।
इसका बिल्कुल राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल राइट आंसर है निर्जलीकरण। क्या है? निर्जलीकरण। इंग्लिश में बताएं इसको, इसको तो ये होता है डिहाइड्रेशन। निर्जलीकरण मीन्स डिहाइड्रेशन, यानी थोड़ा सा लैंग्वेज आपका इशू रहेगा, बट ये क्वेश्चंस पेपर है राजस्थान सी एच ओ का और उसमें लैंग्वेज यही थी, ठीक है। तो डायरिया होने पर किसी पर्सन की जो डेथ होती है, किसी पेशेंट की जो डेथ होती है, उसका मेन जो रीजन बनता है वो होता है डिहाइड्रेशन, यानी निर्जलीकरण उसका मेन रीजन बनता है। तो याद रखिए क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन भी काफ़ी बार पुटअप हुआ है MP CHO के अंदर, तो ये क्वेश्चन आपको भूलना नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से पाँच वर्ष से छोटे बच्चे की मृत्यु का मुख्य कारण क्या है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये भी, और ये भी काफ़ी बार पूछा हुआ है कि पाँच वर्ष से छोटे बच्चों की जो मृत्यु होती है यानी उसकी डेथ होती है, उनका मेन रीजन क्या है, वो आपसे पूछा था। ऑप्शन आपके सामने है, दस्त रोग यानी डायरिया, न्यूमोनिया, कसरा यानी मीजल्स और छोटी माता। ठीक है, तो ये एक ऑप्शन आपके सामने थे, आंसर आपको बताना है, उसके बाद राइट आंसर आपको मिलेगा। जल्दी से आंसर लगाइए, क्या इसका राइट आंसर हो सकता है। जी, इसका बिल्कुल राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल राइट आंसर है न्यूमोनिया। न्यूमोनिया इसका बिल्कुल राइट आंसर है, लेकिन काफ़ी सारे कैंडिडेट, काफ़ी सारे स्टूडेंट इसको लेकर कंफ्यूजन में हैं, और जैसा कि एग्ज़ाम जैसे ही हुआ था ये, उसके बाद भी काफ़ी सारे लोग कह रहे थे कि डायरिया इसका राइट आंसर है। हाँ, हो सकता है डायरिया भी एक मेन रीजन है, बट रेस्पिरेटरी जो इन्फेक्शन होता है, न्यूमोनिया जो होता है, वो फर्स्ट प्रायोरिटी में माना जाता है। ठीक है, तो फर्स्ट प्रायोरिटी में, और राजस्थान सी एच ओ के अंदर जो इसकी फाइनल आंसर की आई थी उसके अंदर भी, राजस्थान सी एच ओ के अंदर भी यही माना है, न्यूमोनिया इसकी करेक्ट आंसर। ठीक है, तो इसके इसके अंडर क्या है, न्यूमोनिया है जो कि मेन कोज हो सकता है डेथ का अंडर फाइव ईयर चाइल्ड के अंदर। ठीक है, तो याद रखें ये क्वेश्चन भी, रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन भी हो सकता है यहाँ पर और न्यूमोनिया भी हो सकता है। यदि ऑप्शन में ये नहीं मिलता है, डायरिया है, फिर डायरिया भी आंसर है। ठीक है, अब दोनों ही हैं, दोनों में से एक चूज करना है तो फिर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन या निमोनिया आपका राइट आंसर होगा। चलिए बात करते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, बच्चों में सामान्य कैपिलरी रिफिल टाइम क्या होता है, कितना होता है। ठीक है, सामान्यतः या नॉर्मल कैपिलरी रिफिल टाइम यानी कैपिलरीज का वापर वापस ब्लड फील हो जाना, वो कैपिलरी रिफिल होता है। आप सबने अपनी उंगली को प्रेस करके आप देखते हैं, उंगली को प्रेस करके आप देखते हैं तो वहाँ पर डिस्कलरेशन आपको लगता है, येलोइश हो जाती है, और वो वापस से जैसे आप उसको कंप्रेशन को हटाते हैं तो वापस वो रेड होती है, तो उस रेड होने में कितना टाइमिंग लगता है वो आपसे पूछा है। आंसर आपको देना है, ऑप्शन आपके सामने है। एक सेकंड से कम, ऑप्शन बी है तीन सेकंड से कम, ऑप्शन सी है पाँच सेकंड से कम, ऑप्शन डी है सात सेकंड से कम। क्या इसका राइट आंसर है? आपको अपना आंसर देना है, उसके बाद राइट आंसर आपको पता चलेगा। जल्दी से आंसर दीजिएगा, इसका राइट आंसर क्या है और आपको क्या लगता है। जल्दी जल्दी आंसर देना है हर क्वेश्चन का।
जी, इसका बिल्कुल राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल राइट आंसर है। तीन सेकंड से कम इसमें टाइमिंग लगता है, यानी कैपिलरी रिफिल टाइम जो होता है वो तीन सेकंड से कम होता है और तीन सेकंड से कम एटलीस्ट अपन कह कह सकते हैं अप टू टू सेकंड इसके अंदर लगते हैं। कितना second? Up to two second इसके अंदर लगते हैं और यहाँ ऑप्शन में तीन सेकंड से कम था तो इसका राइट आंसर बिल्कुल यही है। ठीक है, तो B is right answer. Next question की अपन बात कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, आप एक छः माह के बच्चे के विकास का आकलन कर रहे हैं, सामान्यतः निम्न में से आप क्या उम्मीद कर सकते हैं? यानी आपके पास एक छः माह का सिक्स मंथ एक चाइल्ड है, एक बेबी है, अब उसको आप ऑब्जर्व कर रहे हो कर रहे हो असिस्ट कर रहे हो, देख रहे हो, तो आप क्या उम्मीद कर सकते हो सिक्स मंथ बेबी के बारे में? ऑप्शन आपके सामने है, ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपको आंसर देना है। ऑप्शन है बच्चा छोटे वाक्य बोल सकता है, ऑप्शन बी है बच्चा चम्मच से स्वयं खाना खा सकता है, ऑप्शन सी है बच्चा स्वयं बैठ सकता है, और ऑप्शन डी है बच्चा स्वयं उठकर खड़ा हो सकता है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और सोचने और समझने का क्वेश्चन है, तो फटाफट से इसको दिमाग लगाइए क्या इसका राइट आंसर हो सकता है। जल्दी से आंसर दीजिएगा। एलिमिनेशन मेथड आप लगाएंगे तो इजीली ये निकल जाएगा, एलिमिनेशन से निकल जाएगा, क्योंकि सिक्स मंथ बेबी है और सिक्स मंथ बेबी आप सबने ऑब्जर्व किया होगा सिक्स मंथ बेबी को क्या क्या वो कर सकता है। जल्दी से आंसर दीजिएगा, उसके बाद राइट आंसर आपको बताया जाएगा। जी, इसका बिल्कुल राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल राइट आंसर है, बच्चा स्वयं बैठ सकता है। क्वेश्चन माइंड में आएगा, डाउट आपके माइंड में आएगा कि छः महीने का बच्चा स्वयं से नहीं बैठ सकता। हाँ, वो नहीं बैठ सकता, बट अदर जो ऑप्शन है वो तो बिल्कुल गलत है, तो जो सही नहीं है बट थोड़ा थोड़ा सही है तो उसको राइट माना। जैसे कि देखिए ऊपर फर्स्ट ऑप्शन था कि बच्चा वाक्य बोल सकता है, सिक्स मंथ का बच्चा बोल नहीं सकता है, वाक्य नहीं बोल सकता है, तो ये तो बिल्कुल गलत है। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन था बच्चा चम्मच से स्वयं खाना खा सकता है, तो ये भी बिल्कुल गलत है। और बच्चा उठकर खड़ा हो सकता है स्वयं से, तो ये भी बिल्कुल गलत है। वो स्वयं बैठ सकता है, ये भी गलत है, बट इनके कंपैरिजन ये थोड़ा सही है, इसलिए ये बिल्कुल राइट आंसर है। तो सी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। ठीक है, चलिए बात करते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की, और नेक्स्ट क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा हुआ है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन है, भारत में जन्म के समय नवजात का वजन सामान्यतः कितना होता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। भारत में, इंडिया की बात की जा रही है, इंडिया के अंदर एट, एट बर्थ बेबी का जो वेट है वो कितना होता है? तो एट बर्थ बेबी का वेट आप सबको पता है, और प्रीवियस जो लेक्चर थे हमारे, प्रीवियस जो सेशन थे उनमें भी इसके बारे में डिस्कस किया है, तो ये राइट आंसर आपका होना चाहिए। ऑप्शन आपके सामने है, आंसर आपको देना है। ऑप्शन है one point five to two point five kilogram, option B है two point zero two three Point zero kilogram, option C है टू पॉइंट फाइव से two point three sorry two point two point five से two point three point five kilo और डी ऑप्शन है थ्री पॉइंट ज़ीरो से फोर पॉइंट ज़ीरो किलो। समझ जाएंगे, फटाफट से आंसर दीजिएगा। इसका राइट आंसर क्या होगा? एक पॉइंट पाँच से दो पॉइंट पाँच किलो, दो पॉइंट पाँच से तीन, दो पॉइंट ज़ीरो से तीन पॉइंट ज़ीरो किलो, ऑप्शन सी है दो पॉइंट पाँच से तीन पॉइंट पाँच किलो, ऑप्शन डी है तीन पॉइंट ज़ीरो से चार पॉइंट ज़ीरो किलो। क्या इसका राइट आंसर है? आंसर आपको देना है, राइट आंसर आपको पता चल जाएगा। बिल्कुल राइट आंसर आपको देना है, जल्दी से आंसर दीजिएगा जी। इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल राइट आंसर है। एक आइडियली मैंने लास्ट लेक्चर में आपको बताया था कि एक एट बर्थ जो बेबी का वेट होता है वो होता है 2.5 टू 3.9 केजी। ये नॉर्मली और आइडियली वेट होता है एट बर्थ, ठीक है। यानी जैसे ही बच्चा डिलीवर्ड हुआ है उसके बाद उसका वेट अपन करते हैं, वेट अपन मेज़र करते हैं तो ढाई के जी से वो चार के जी के समथिंग मिलता है, यानी 2.5 टू 3.9 के जी के समथिंग ये मिलता है। ये नॉर्मल है। इससे कम होता है तो वो एल बी डब्ल्यू हमने कहा था, इससे ज़्यादा होता है तो ओवर वेट वाला होता है, वो एबनॉर्मल कंडीशन है, बट ये नॉर्मली आपको याद रखना है। तो इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर सी। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, और ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी पूछा हुआ है राजस्थान सी एच ओ के अंदर और अदर कंपेटिटिव एग्जाम्स के अंदर। देखिए क्वेश्चन क्या है, जब कंगारू मदर केयर यानी के एम सी प्रदान की जाती है तो वह कम से कम कितने समय के लिए प्रदान की जानी चाहिए? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि के एम सी अपन देते हैं तो कम से कम कितने समय तक देनी चाहिए। ऑप्शन आपके सामने है, आंसर आपको देना है। ऑप्शन है आपके सामने कम से कम पंद्रह मिनट, ऑप्शन बी है कम से कम एक घंटा, ऑप्शन सी है कम से कम तीन घंटे और ऑप्शन डी है कम से कम छः घंटे। आंसर आपको देना है फटाफट से, क्या इसका राइट आंसर होगा, जल्दी से आंसर आपको देना है जी। इसका बिल्कुल राइट आंसर है ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर देखिए आपको लगेगा कि बी भी सही है और डी भी सही है। नॉर्मली अपन पढ़ते हैं के एम सी के अंडर, नॉर्मली अपन पढ़ते हैं कि छः घंटे तक कम से कम के एम सी दी जानी चाहिए, ठीक है, कम से कम ये देनी चाहिए। बट यदि ये नहीं दे तो एटलीस्ट वन आवर तो देना ही पड़ेगा, वन आवर तो वो देनी ही चाहिए। तो इसका बिल्कुल राइट आंसर है, बिल्कुल राइट आंसर की अपन बात करें तो राइट आंसर डी है, बट इसका राइट आंसर इससे भी करेक्ट आंसर यदि अपन देखें तो डी, सॉरी बी है, यानी कम से कम एक घंटा उसको के एम सी देंगे। बट यदि आपको ऑप्शन में ऐसा नहीं मिला है तो सिक्स आवर आपको बिल्कुल राइट आंसर माना जाएगा, ठीक है। तो एटलीस्ट सिक्स आवर या फिर एटलीस्ट वन आवर आप इसमें के एम सी प्रोवाइड कर सकते हैं। तो दोनों राइट आंसर है। राजस्थान सी एच ओ के अंदर ये वन आवर माना है, ठीक है। चलिए बात करते हैं अपन आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये भी और काफ़ी बार पूछा हुआ है। क्वेश्चन है लेबर रूम का तापमान यानी टेम्परेचर सेंटीग्रेड में कितना होता है। लेबर रूम की बात की जा रही है, लेबर रूम में जो टेम्परेचर होता है वो सेंटीग्रेड में कितना होता है। ऑप्शन आपके सामने है, आंसर आपको देना है क्या होता है उसका वैल्यू। ऑप्शन है ट्वेंटी टू ट्वेंटी फोर centigrade, 26 to 28 centigrade, 28 to 30 centigrade और 34 टू 37 सेंटीग्रेड। क्या इसका राइट आंसर है? राइट आंसर आपको देना है, ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से आंसर दीजिएगा, उसके बाद इसका राइट आंसर आपको बताया जाएगा। जी, इसका बिल्कुल राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल राइट आंसर है। 26 टू 28 डिग्री सेंटीग्रेड इसका बिल्कुल राइट आंसर है। और लेबर रूम का जो टेम्परेचर होता है वो यही होता है, 26 से 28 डिग्री सेल्सियस या सेंटीग्रेड। ठीक, चलिए बात करते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की। और नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ये भी काफ़ी सारे कंपेटेटिव एग्जाम्स में पूछा हुआ है। नर्सिंग कंपेटेटिव एग्जाम्स के साथ ही ये अदर जो जनरल कंपेटेटिव एग्जाम्स होते हैं, लाइक राजस्थान पुलिस का हो सकता है, रेलवे का हो सकता है, अदर कंपेटेटिव जो नॉर्मल कंपेटेटिव एग्जाम्स होते हैं अदर फील्ड के, उसमें भी ये क्वेश्चन पूछा हुआ है। साइंस पोर्शन यदि उसमें आता है तो, तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन है आपके सामने, निम्न में से कौन सा इम्यूनोग्लोबुलिन मानव के दूध यानी ह्यूमन मिल्क में पाया जाता है, यानी ब्रेस्ट फीडिंग करवाई जाती है तो उसमें सबसे ज़्यादा या फिर कहे कौन सा इम्यूनोग्लोबुलिन या कौन सा एंटीबॉडी प्रेजेंट होता है। ऑप्शन आपके सामने है, आंसर आपको देना है। ऑप्शन है आईजीजी, ऑप्शन बी है आईजीएम, ऑप्शन सी है आईजीए और ऑप्शन डी है आईजीई। ठीक है, ये ऑप्शन है, थोड़ा मिस्टेक हो चक, हो गया यहाँ पर। यहाँ पर एक ऑप्शन है कुछ अलग है। ठीक है, यहाँ पर जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर, इसमें जो राइट आंसर होगा वो option number D right answer होगा। ठीक है, यहाँ पर कुछ मिसप्रिंट हुआ है। ठीक है, यहाँ पर पेपर में मिसप्रिंट हुआ, आपको इसको डायरेक्टली याद रखना है, इसको सोल्व ना करें। ठीक है, मिसप्रिंट हुआ। अब यहाँ पर आपको याद रखना है, ठीक है, क्या याद रखना है, केवल आई जी ए याद रख लेना है। ठीक है, आई जी ए याद रख लेना है। सपोज यहाँ सी ऑप्शन में आप आई जी ई मान लेना है। ठीक है, आई जी ई मान लेना। इसका राइट आंसर है आई जी ए, बिल्कुल राइट आंसर है। ठीक है, याद रखिए इस क्वेश्चन को, ह्यूमन मिल्क के अंदर या ब्रेस्ट मिल्क के अंदर कौन सा एमो, इम्यूनोग्लोबुलिन या एंटीबॉडी प्रेजेंट होता है, तो आपको याद रखना है आई जी ए प्रेजेंट होता है, भूलना नहीं है क्वेश्चन। आगे चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। बीसीजी वैक्सीन का इंजेक्शन किस प्रकार लगाया जाता है, और ये भी काफ़ी कंपेटेटिव एग्जाम्स में पूछा हुआ है कि बीसीजी का जो रूट होता है वो कौन सा होता है, किस रूट से इसका वैक्सीन लगाया जाता है। ऑप्शन आपके सामने है इंटरडर्मल, ऑप्शन बी है सबक्यूटेनियस, ऑप्शन सी है इंट्रामस्कुलर, ऑप्शन डी है इंट्रावेनस। यानी आईडी लगाते हैं या एससी लगाते हैं या आईएम लगाते हैं या आईवी लगाते हैं। क्या इसका राइट आंसर है? आंसर आपको देना है, फटाफट से आंसर दीजिएगा। इसका बिल्कुल राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए इंट्राडर्मल, यानी आईडी इसको लगाते हैं। और ये क्वेश्चन भी अपन ने प्रीवियस क्लासेस के अंदर डिस्कस किया है, तो ये भी आपको याद रखना है, भूलना नहीं है। और नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है अपना, और ये क्वेश्चन तो काफ़ी बार हम डिस्कस कर चुके हैं और काफ़ी बार ये एग्जाम में पूछा भी जा चुका है, तो इसको तो आपको भूलना ही नहीं है। ठीक है, क्वेश्चन है आपके सामने, कोप्लिक स्पॉट किस बीमारी में देखने को मिलता है? ऑप्शन आपके सामने है, आंसर आपको देने हैं। ऑप्शन है छोटी माता चिकन पॉक्स, ऑप्शन बी है मम्प्स, ऑप्शन सी है खसरा मीजल्स, ऑप्शन डी है पोलियो। क्या इसका राइट आंसर है? आंसर आपको देना है, फटाफट से आंसर दीजिएगा, क्योंकि ये लास्ट अपन ने जो क्लासेस है उनके अंदर भी डिस्कस कर लिया और काफ़ी कंपेटेटिव एग्जाम्स में पूछा भी है, आई थिंक आप सबको याद होगा। तो नेक्स्ट इसका राइट आंसर है, बिल्कुल राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल राइट आंसर है मीजल्स। मीजल्स के अंदर ही कॉप्लिक स्पॉट दिखाई देते हैं, ठीक है, यही देखने को मिलते हैं। कॉप्लिक स्पॉट किसमें देखने को मिलते हैं? मीजल्स के अंदर देखने को मिलते हैं। तो ये आपको याद रखने हैं। और लास्ट क्लासेस जिसने नहीं देखा है तो ज़रूर देखिए उनको, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है या फिर अपने चैनल पर मिल जाएगी। और डेली ट्वेल्व ओ क्लॉक अपनी क्लास रहती है, तो डेली आपको क्लास को ज्वाइन करना है और लाइक करना है, शेयर करना है, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो कर लीजिएगा, ताकि ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट, लेटेस्ट टॉपिक्स और क्वेश्चंस आप तक पहुंच सके और आप उनको पढ़ सके। बाकी चलते अपन नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करते हैं, और टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि वहाँ से इनका पीडीएफ आपको अवेलेबल करवा दिया जाए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, सुमेकित बाल विकास सेवाएं योजना यानी आईसीडीएस स्कीम के लाभार्थी कौन होते हैं? नॉर्मली आपने ये स्कीम्स पढ़ी होगी आईसीडीएस, ठीक है, आईसीडीएस आपने पढ़ी होगी। और आईसीडीएस के अंदर कौन कौन लाभार्थी यानी किस किस को लाभ इसके अंदर दिया जाता है, ऑप्शन आपके सामने है। छः वर्ष से छोटे बच्चे, ऑप्शन बी हैं गर्भवती तथा स्तनपान कराने वाली महिलाएं, ऑप्शन सी हैं बुजुर्ग व्यक्ति, और ऑप्शन डी हैं ए एंड बी दोनों। क्या इसका राइट आंसर है? आंसर आपको देना है, उसके बाद इसका राइट आंसर आपको बता दिया जाएगा। तो जल्दी से इसका आंसर दीजिएगा, क्या इसका राइट आंसर हो सकता है? जल्दी से आंसर देना है जी। इसका बिल्कुल राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, बिल्कुल राइट आंसर हो जाता है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाता है। आईसीडीएस के अंदर छोटे बच्चे और प्रेग्नेंट लेडी या लैक्टेटिंग मदर दोनों को ही बेनिफिट मिलता है, तो दोनों ही इसके अंदर आंसर है, बिल्कुल राइट आंसर है। चलिए बात करते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ये भी काफ़ी बार पूछा हुआ है जनरल कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में भी और शायद और अपने नर्सिंग कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। निम्न में से कैल्शियम का सबसे बढ़िया स्रोत क्या है? सबसे अच्छा स्रोत कौन सा है कैल्शियम का, यानी कैल्शियम का सबसे अच्छा सोर्स कौन सा है? ऑप्शन आपके सामने है मांस यानी मीट, ऑप्शन बी है फल, ऑप्शन सी है दूध, ऑप्शन डी है सब्जियां। जल्दी से आंसर कमेंट कीजिएगा, क्या इसका राइट आंसर है आपके अकॉर्डिंग, क्या इसका राइट आंसर हो सकता है? जल्दी से इसका आंसर आप बताएंगे, उसके बाद इसका राइट आंसर आपको बता दिया जाएगा। तो फटाफट से आंसर बता दीजिएगा क्या इसका राइट आंसर होगा।
तो इसका बिल्कुल राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल राइट आंसर है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर है। और विटामिन के रिगार्डिंग आप सबको पता होगा, नहीं पता तो पहले से ही एक वीडियो मैंने अपलोड किया हुआ है विटामिन के रिगार्डिंग, उसको जरूर देखें, ठीक है। उसके अंदर सारी डिटेल है आपकी विटामिन के रिगार्डिंग, तो याद रखें दूध में सबसे ज़्यादा अमाउंट में, सबसे ज़्यादा मात्रा में कैल्शियम होता है, यहाँ जो ऑप्शन दे रखे हैं उनके अकॉर्डिंग, तो बिल्कुल राइट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी, दूध बिल्कुल राइट आंसर है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये कुछ क्वेश्चन हमने डिस्कस किए। रिमेनिंग क्वेश्चन है अपन नेक्स्ट कुछ ही देर में नेक्स्ट क्लास के अंदर डिस्कस कर लेंगे, या फिर कल जो अपने twelve o'clock, twelve o'clock class होगी उसके अंदर अपन डिस्कस कर लेंगे। आज के लिए इतना ही, बिकॉज अर्जेंटली थोड़ा सा इश्यू आ गया है, थोड़ा सा काम है तो उसको करेंगे, उसके बाद अपन नेक्स्ट क्लास में इसके बारे में डिस्कस कर लेंगे। और क्वेश्चन अच्छे लगे हैं आई थिंक, और उम्मीद है आप सबको क्वेश्चन समझ आए होंगे। और इसी उम्मीद के साथ कल हम क्लास लेंगे। बिल्कुल वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें, और चैनल पर नए हैं, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर उसको सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें, और टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ताकि उसका भी इन्फॉर्मेशन या जो पीडीएफ्स वगैरह है वो भी आपको अवेलेबल करवाई जा सके, और उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। साथ ही टेस्ट सीरीज के लिए भी आपको काफ़ी बेनिफिट होगा टेलीग्राम से, तो ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। बाकी आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपन नेक्स्ट अपडेट के साथ बहुत ही जल्दी। तब तक के लिए लाइक एंड शेयर।